धरमपूरी थाना शेत्र की ग्राम टवले के समीब सुनिल राठोड के खेत के पास छोटी नहर में आज सुभ़ एक युवक का शोव मिलने से शेत्र में संसनी फैल गई सुचना मिलने पर धरमपूरी थाना प्रभारी टीम के साथ मौके पर पहुचे और पूश्टाच की गया था फिलाहल म्रत्यू का कारण इसपस्ट नहीं हो पाया है मौके पर पहुची एफ एस एल की टीम और पूलीस ने मर्ग कायम कर जाज शुरू कर दी है धरमपूरी से सुनिल वासकले की रिपोर्ट अपना बतिजात लड़को थे ये कल आठेक बजे रोटी खाई निकले आठ साड़े आठ बजे अब गाहों में कहीं घुटको मुटको लेना आये थो यत अब सुबह वो जो खेट पड़ोसी जिर्वी वाला नन राटोड उननन चर्चा करी जब हम गया जब हमका पतो लगे अपनों चोरो समझेल यार यत योत सराब्य हमार कई निहाई आरो कमा यार अब अब वो काई बता हुआ अब अब साइक अपनी रिच्छा का राजिस कंसाना है यह क्या है हमको सुंतिन अपराप्त हुई थी चोफिदारन के तुरू मर्क कायम करवाया था इसमें के एक आदमी नेहर में पड़ा हुआ है और उसको देखा सबको बाहर निकाला लोगों की मदद से तो प्रसम दश्चा तो ऐसा लग रहा है कि जैसे गिरा हो किसी कान से उसकी गर्दन पानी में डूबी हुई थी और उसको लाए है उसका पीम करवाया है और जहां जारी यह देखते हैं पीम के सब्सक्राइब करेंगे हैं यह वह देख रहे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना खुलें